तो आपको बताना होगा कि ओमिटेड का मतलब क्या होता है।
खर्चा।
ओमिटेड मतलब, ओमिटेड मतलब होता है
भूल।
भूलना।
हाँ लिखा था उसमें था हमारा फिफ्थ चैप्टर में।
अब भूलने का मतलब क्या हुआ कि या तो आधा भूल जाते हैं, ठीक है, जो आप सबके साथ होता ही है, पूरा याद नहीं रहता, आधा ही याद रहता है ना, और या फिर पूरा ही भूल जाते हैं। तो यहाँ पे जो भूलने वाली बात कह रहा हूं मैं, पूरा भूलने वाली बात कह रहा हूं, ठीक है ना। अब भूल क्या सकते हैं, दो चीजें हो सकती है आपके सामने भूलने वाली। सर दो चीजें क्या हो सकती है, या तो आपने गुड्स खरीदा और भूल गए, या तो आपने गुड्स को परचेज किया और भूल गए, ओमिटेड हो गए। सर गुड्स को परचेज करके भूल गए, भाई जब किसी को पैसा देना होता है ना तो इंसान भूलता ही है, है ना। अब मैं बोलता हूं फीस लाए, भूल गए <laughs> है ना, ठीक है। तो गुड्स परचेज किया तो भूल गए। तो ये जो भूलते हैं, नगद वाला नहीं भूलेंगे हम, नगद वाला तो रातों की नींद हराम कर देता है, ठीक है ना।
मिलने वाला।
जो उधार खरीदते हैं वो भूलते हैं। तो सबसे पहले ये जो हमने खरीदा होगा, परचेज किया होगा, वो कौन से वाला भूला होगा हमने?
क्रिएटिव।
क्रेडिट वाला। कैश वाला भूल सकते हैं क्या? नहीं भूल सकते। कैश वाले में तो पूरी रात में सपने में भी आएगा। जिस साल आप पाँच छह हजार रुपए का खर्चा करोगे या कोई ज्यादा हैवी एक्सपेंस हो जाता है तो वो याद रहता है, अरे बहुत खर्चा हो गया, बहुत खर्चा हो गया। लेकिन उधार वाला भूल जाते हैं। अब अगले बात करते हैं, या तो आप भूल सकते हो गुड्स की जगह पे एसेट्स परचेज। सर भूल जाते हैं या भूलना चाहते हैं, बात एक ही है। किस्त पे फोन ले लोगे तो फोन जब लाए तो बड़ा मजा आता है, उसका जब किस्त जाती है ना,
याद जाता
ए यार क्या बार बार किस्त देना पड़ता है इसको भी, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा फोन, टेलीविजन जो भी किस्त पे लेते हो वो भी भूल जाते हो। तो हम बिजनेस की बात कर रहे हैं सिंपली। चलिए कम टू द टॉपिक। अगर हम एसेट्स को भूल जाएंगे ना, तो अगर भूल गए तो इसका मतलब ये नहीं कि अकाउंटिंग नहीं करना, जब याद आएगा तब करेंगे। तो सबसे पहले बताओ, क्या जब हम एसेट्स को लिखना भूल गए तो क्या उसका जर्नल एंट्री किया होगा हमने? नहीं। क्या ट्रायल बैलेंस में गया होगा? नहीं गया होगा, यानी कंप्लीट ओमिशन बोलते हैं इसे, ठीक है। तो दो जगह एंट्री होगा, इसको सुधारना कैसे है कि भाई हमने एक सामान खरीदा और लिखना भूल गए, आप खुद बताइए कैसे सुधारा जाए इसको।
परचेज में ऐड कर ऐड
परचेज में क्या करो, ऐड, एक ही एंट्री, दूसरी एंट्री क्या करेंगे, सोचिए, दिमाग लगाइए।
दूसरी एंट्री कहाँ चली जाएगी? लाइबिलिटी में, क्योंकि उधार खरीदा था ना। तो एक तो कहाँ चले जाएगा ये? ऐड इन परचेज। मैं यहाँ पे ये नहीं लिख रहा कि परचेज में जब ऐड होगा तो परचेज में ऐड होने का मतलब है कि ट्रेडिंग में जाएगा। आपको अच्छे से पता है कि ये ट्रेडिंग में ही जाएगा, इसलिए मैं लिख नहीं रहा। अब ये परचेज में ऐड हो रहा है तो डेबिट हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है? डेबिट हो रहा है। दूसरा चले जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में।
Liability.
किस नाम से जाएगा?
New
किस नाम से?
Good.
क्रेडिटर, क्योंकि उधार खरीदा है ना, तो हम क्या नाम दे देंगे?
Yes.
क्रेडिटर। बात समझ में आई? लेकिन जब एसेट्स भूलोगे तो क्या होगा? इसकी भी दो एंट्री होगी। एक तो ऐड कर देंगे। अब बताओ ऐड किसमें करें? परचेज में?
Yes.
ऐड इन,
Purchase.
भाई एसेट्स और परचेज अलग अलग होता है, ऐड करेंगे
Assets में होगा परचेज।
एसेट्स में करेंगे। समझ रहे हो बात को? क्यों कर रहे हैं एसेट्स में? फर्नीचर खरीदा भूल गए, फर्नीचर में ऐड करिए। मशीनरी खरीदा भूल गए, मशीनरी में ऐड करिए। फिक्स एसेट्स है तो फिक्स एसेट्स में ऐड करिए। दूसरा कहां चला जाएगा?
लायबिलिटी में क्रेडिट
बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड।
लायबिलिटी साइड।
किस नाम से? अगेन क्रेडिटर के नाम से दिखा देना है। लेकिन यहां पे एक समस्या है, जब हम एसेट्स खरीदा हमने और हम इसको भूल गए तो मुद्दे की बात है, जब हमने एसेट्स को रिकॉर्ड कर लिया तो इसकी डिप्रिसिएशन की भी बात आएगी, है ना? क्योंकि एसेट्स के ऊपर डिप्रिसिएशन भी लगता ही नहीं लगता, और डिप्रिसिएशन लगाना ऑप्शनल है या मैंडेटरी है? मैंडेटरी है, क्योंकि अगर डिप्रिसिएशन नहीं लगाओगे तो आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो सही नहीं आएगा, तो लगाना मैंडेटरी है। तो ऐसे सिचुएशन में कई बार क्वेश्चन में बोल देगा एग्जामिनर कि मैंने एसेट्स खरीदा मान लेते हैं जुलाई में और लिखना भूल गए, अगर डेट देता है और उसके रिलेटेड डेप्रीशिएशन भी है तो तो आपको डेप्रीशिएशन लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर आपको इफ डेट ऑफ परचेज, इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपको परचेज का डेट गिवन हो, गिवन देन, अगर डेट ऑफ परचेज गिवन हो एंड और साथ के साथ रेट ऑफ क्या दे दे, रेट ऑफ डेप्रीशिएशन क्या दे दे, यानी किस दिन एसेट्स खरीदा गया वो डेट भी दे दे और उसके ऊपर कितना डेप्रीशिएशन लगे, लगेगा वो भी दे दे। तो देन हम क्या करेंगे, देन का मतलब फिर हम डेप्रीशिएशन कैलकुलेट करेंगे, विल बी कैलकुलेटेड कैसे डेप्रीशिएशन कैलकुलेट करेंगे? मेरा एग्जांपल, मेरा जवाब देना मुझे एक। मैंने बोला कि भाई एक एसेट्स था फर्नीचर और खरीदना भूल गए, इसको खरीदा था हमने एक दस को 2020 में, और इसी साल का अकाउंटिंग भी चल रहा है, और पचास हजार रुपए का था, और इसके ऊपर डेप्रीशिएशन जो लगना था वो लगना था दस परसेंट। अब बताइए क्या करें?
हजार।
सबसे पहले तो इस पचास हजार की एंट्री करेंगे, पचास हजार फर्नीचर बैलेंस शीट में चला जाएगा और पचास हजार लाइबिलिटी में आ जाएगा।
Yes sir.
अब मुद्दे की बात आ गई डेप्रीशिएशन की। आप डेप्रीशिएशन किस पे लगाएंगे?
इस पे
पचास हजार पे, लेकिन खरीदा कब था?
छः महीने का।
तो छह महीने का लगेगा, यानी पचास हजार और दस बटे सौ तो क्या हो गया परसेंटेज, और छह महीने के लिए यूज किया है तो छह बटे, तो यानी कितने आ गए दो हजार पांच सौ।
दो हज़ार पाँच सौ।
अब इस दो हजार पांच सौ को क्या करेंगे हम बताओ? उसी फर्नीचर में से या उसी मशीनरी में से माइनस, और एक दूसरा चले जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के, जो हमने एडजस्टमेंट नंबर तीन चार में देखा था वही ट्रीटमेंट रहेगा यहां पे डेप्रीशिएशन का भी। समझ में आ रही है बात? तो इसलिए मैंने लिखा if date of purchase given and rate of depreciation given, दोनों चीजें होनी जरूरी है। मैंने डेट दे दिया और रेट बोला ही नहीं तो क्या मतलब है भाई, अब डेट का कोई वैल्यू नहीं रह गया। यानी डेट ऑफ परचेज गिवन और साथ के साथ डेप्रीशिएशन रेट भी गिवन हो तो डेप्रीशिएशन कैलकुलेट होगा, और कैलकुलेट होगा अकॉर्डिंग टू डेट। किसके अकॉर्डिंग?
वरना पूरे साल का
अकॉर्डिंग टू।
तो वैसे भी गलत है।
लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि आपको डेट नहीं दिया लेकिन रेट दे रखा है, तो पूरे साल का निकाल देना।
पूरे साल का निकालेंगे।
आपको डेट भी नहीं पता, रेट भी नहीं पता, तो छोड़ दो, नहीं लगेगा डेप्रीशिएशन, ठीक है ना। अगर आपको रेट दे रखा है, रेट का मतलब डेप्रीशिएशन का रेट दे रखा है और डेट नहीं दे रखा कि किस दिन खरीदा है, तो ऐसे सिचुएशन में हम उसके ऊपर डेप्रीशिएशन कैलकुलेट करेंगे। और कैसे कैलकुलेट करेंगे? पूरे साल का। एक क्वेश्चन और होता है, सर हम फर्नीचर खरीदना भूल गए, मतलब लिखना भूल गए, और पहले से भी एक फर्नीचर है ट्रायल बैलेंस के अंदर, तो इसका क्या करें हम? जैसे इसको मैं मिटा देता हूं, एक क्वेश्चन ये रेज होता है, ये रहा हमारा एक मिनी ट्रायल बैलेंस, ठीक है। ट्रायल बैलेंस में मैंने लिखा फर्नीचर एक लाख रुपए, नीचे लिखा rupees fifty thousand furniture omitted omitted to be recorded, मैंने सिंपल लिख दिया, यानी एक लाख रुपए का फर्नीचर पहले और पचास हजार का क्या हो गया, बाद में खरीदा, लेकिन ये पचास हजार रुपए का क्या इसमें जुड़ा होगा? नहीं होगा, क्योंकि क्या बोल दिया मैंने, ये क्या है, ओमिटेड है, नहीं होगा।
भूल गए थे।
अब, अ, बैलेंस शीट में दो दो फर्नीचर आ जाएंगे, ये पुराने वाला और ये नए वाला। अब मैंने रेट दे दिया यहां, रेट ऑफ डेप्रीशिएशन दस परसेंट, तो इस पे डेप्रीशिएशन लगेगा फर्नीचर पे पूरे दस परसेंट।
हाँ
अब इस पे भी क्या करें हम, डेट नहीं पता तो इस पे भी दस परसेंट, यानी पूरे डेढ़ लाख रुपए पे दस परसेंट लगा दो, छुट्टी।
डेट तो पूरे साल
समझ में आए? लेकिन मैंने दे दिया यहां पे डेट कि ये जो फर्नीचर खरीदा है वो खरीदा एक दस दो हजार बीस में, तो ऐसे सिचुएशन में इस पे लगेगा पूरे साल का महीने का, इस पे कितना लगने वाला है, छह महीने का। तो देखो बैलेंस शीट में कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे वो भी मैं एक बार बता दूं। ये मैं यहां बना देता हूं बैलेंस शीट, ठीक है ना, आपके लिए बस, क्योंकि विजुअल यहां पे हो रहा है तो यहां बैलेंस शीट मान लेते हैं। फर्नीचर, ओल्ड फर्नीचर लिख देंगे, ओ एफ लिख देता हूं एक लाख, और फिर न्यू एफ लिख देता हूं, न्यू फर्नीचर पचास हजार, टोटल कितने हो गए एक पचास।
एक लाख पचास हज़ार।
अगर पूरे साल का लगाना है तो सिंपल से डेप माइनस करिए एक बार में इकट्ठा पंद्रह हजार रुपए और पी एंड एल के डेबिट में दिखा दीजिए। दूसरा, अगर डेट के अकॉर्डिंग है तो इस पे तो पूरे दस हजार लग जाएंगे, लेकिन इस पे कितने लगेंगे अगर डेट दे रखा है तो
सिक्स मंथ।
छह महीने का, और छह महीने का अगर पचास हजार पे दस परसेंट के हिसाब से निकाले तो दो हजार पाँच सौ। तो अब डेप कितना माइनस करेंगे, दस और दो हजार पाँच सौ यानी बारह हजार पाँच सौ रुपए यहां दिखाइए और डायरेक्ट दिखा दीजिए। समझ में आई बात आप? और ये परचेज वाले में नहीं होगा, गुड्स में कभी डेप्रिसिएशन लगता है क्या? नहीं, तो यहां झंझट भी नहीं है, सिंपल सी बात है। बताइए कोई डाउट? क्लियर? क्लियर है यहां तक? चलिए फटाफट से नोट करिए। हाँ जी, देख लेते हैं किसका क्या क्या डाउट आ रहा है यहाँ पे। अनिकेत पच्चीस सौ, अनिकेत डेप्रिसिएशन,
अरे ये तेरह किसने लिखे हैं? यहाँ पे चौदह है यार, कौन लिखा है? वो थर्टीन है वो। हेलो, ये है फोर्टीन। वो ना पहले से थर्टीन।
ये ट्वेल्व।
और कौन है ए एम आर।
तो यहाँ पे आपने फोर्टीन क्यों लिखा? थर्टीन ही होगा ना, ये इनके पास दिमाग नहीं है बिल्कुल। मुझे पहले से बनने लग जाती है।
चलिए फटाफट नोट करिए। आज का था ये लास्ट एडजस्टमेंट, काफी बच्चे थे छुट्टी पे, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने दो।